अंतर्राष्ट्रीय व्यापारिक संगठन या व्यापार समूह, जो कुछ जो हैं वो एशिया के हैं, कुछ जो हैं वो यूरोप के हैं और कुछ पूरे जो हैं वो विश्व स्तर पर संचालित किए जाते हैं। तो आइए हम बात करते हैं। सबसे पहले हम देख रहे हैं GATT, G A double T. इसका फुल फॉर्म होता है, पूछा भी जा सकता है आपसे फुल फॉर्म, पूरा नाम। तो इसमें दिया है general, G for general, A for agreement on tariff and trade, G A double T, general agreement on tariff and trade, प्रशुल्क एवं व्यापार महासमझौता इसे हिंदी में कहा जाता है। ये अगर हम इसकी बात करें तो ये आपका विश्व का सबसे पहला अंतर्राष्ट्रीय व्यापारिक समझौता या हम संधि कह सकते हैं, है ना। ये आ, कब अस्तित्व में आया? इसमें लगभग 30 अक्टूबर 1947 को, हमारी भारत की आज़ादी के बाद, इसमें भारत के साथ जो है लगभग 23 देशों ने हस्ताक्षर किए, इसमें साइन किए, है ना। और उसके बाद ये लागू कब से हुआ? मसौदा जो है वो तैयार किया गया था 30 अक्टूबर 1947 को, लेकिन इस समझौते को लागू किया गया 1 जनवरी सन 1948 को। तब से ये जो है वो लागू किया गया। मतलब इसमें जो भी नियम थे, रूल रेगुलेशन जो थे, उसे मानने के लिए लागू किया गया। और हमने क्या देखा कि इसमें लगभग 23 देशों ने हस्ताक्षर किए थे, मतलब वो उसके मेंबर थे, सदस्य थे। इसका मुख्यालय जो है वो आपके जेनेवा में है और हम सभी को पता है जेनेवा कहाँ है, स्विट्ज़रलैंड में। अब हम देखेंगे कि ये आ, ऐसी अंतर्राष्ट्रीय संधि थी जिसके माध्यम से विश्व का लगभग 80% जो है वो व्यापार किया जाता था। हम आ, ये देखते हैं प्रारंभ में जो विकसित देश थे वो ही इसके आ, सदस्य थे। उसके बाद बाद में धीरे-धीरे और सदस्य भी विश्व के जो अन्य सदस्य देश जो हैं वो इसमें जुड़ते गए और विकासशील जो देश हैं वो भी इसमें शामिल होते गए। तो गेट का जो एकमात्र उद्देश्य था द्वितीय विश्व युद्ध के बाद आ, जो है वो महसूस किया जाने लगा विकसित देशों के मध्य ये बातचीत हुई कि भाई हमें अपने व्यापार को पूरे विश्व में और बढ़ाना है, तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा। हमको मालूम है ना, हम जब भी कोई आयात या निर्यात करते हैं तो एक समझौता होता है, एक देश का दूसरे देश से समझौता होता है। बोलेंगे भाई कि हम आपकी ये चीज़ को तभी खरीदेंगे जब आपको इतना टैक्स या कर जो है वो भुगतान करना होगा।
तो ये निर्णय लिया गया द्वितीय विश्व युद्ध के बाद कि हमें उदारीकरण की नीति को अपनाना है। तो ये टैक्स में या व्यापारिक जो कर लगाए जाते हैं, निर्यात कर जो लगाए जाते हैं, उसमें थोड़ी छूट देनी होगी, कम लगाना होगा या बिल्कुल नॉमिनल लगाना होगा, जिससे हम व्यापार को बढ़ावा देंगे और हमारा अंतर्राष्ट्रीय व्यापार जो है वो और विकास की ओर बढ़ेगा। ये तय किया गया। तो गैट की स्थापना के बाद हमने देखा कि भाई पहला जो था वो जेनेवा इसका चूँकि मुख्यालय है, वहाँ पर ये जो मीटिंग उसकी या बैठकें जो आयोजित की जाती थी उसे एक चक्र कहा जाता है। तो पहला चक्र का जो की जो बैठक थी या मीटिंग थी वो आपके स्विट्ज़रलैंड के जेनेवा में हुई और कुल आठ चक्र जो हैं वो इसके हुए हैं। और आठवां चक्र जो है वो इसका महत्वपूर्ण था क्योंकि तभी से इसके बाद ही जो गैट है वो अभी वर्तमान में अब समाप्त हो गया है और इसकी जगह जो है वो आपके W T O world trade organisation, विश्व व्यापार संगठन ने ले ली है। तो जो आठवां इसका चक्र था उसके बाद से फिर डब्ल्यू टी ओ का की जो है वो स्थापना हुई। तो पूरे हम देखेंगे इसके आठ चक्र जब तक हुए तो लगभग उन्नीस सौ पंचानवे में डब्ल्यू टी ओ की स्थापना हुई। तो आ, मतलब ये कम समय तक नहीं रहा, काफ़ी लंबा समय चला। आप देखिए उन्नीस सौ लगभग उन्नीस सौ सैंतालीस में इसकी जो स्थापना हुई थी तब से लेकर उन्नीस सौ पंचानवे तक बहुत लंबा पीरियड जो है वो चला। लेकिन इसके आते आते भाई ये महसूस किया जाने लगा कि इसमें कोई बहुत अधिक जो है दम नहीं है, ताकत नहीं है। मतलब ये हमारे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ाने के लिए इसके जो नियम कायदे जो बनाए गए हैं उसमें उतनी जो क्षमता नहीं है। तो इसमें थोड़ा सा इसको और मॉडिफाई करना चाहिए, एक ऐसी संस्था बनानी चाहिए इसको मॉडिफाई करके जो हमारे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को और एक महत्वपूर्ण रूप से गति प्रदान करे। तब फिर डब्ल्यू टी ओ की जो है वो स्थापना की गई और गैट को बदलकर W T O world trade organisation बनाया गया। तो हमने देखा कि आठवां चक्र जो था जो उरुग्वे में हुआ गैट का, तो उसके बाद फिर उसे बदलकर ये आवश्यकता महसूस की गई कि एक सशक्त जो है संस्था होनी चाहिए जो पूरे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में सुधार लेकर आए। और इस उद्देश्य से डब्ल्यू टी ओ, मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन या विश्व व्यापार संगठन की स्थापना की गई।
और इसकी स्थापना का उद्देश्य ही था कि विश्व व्यापार के संबंध में या उस राह में उदारीकरण की नीति को मुक्त व्यापार की जो नीति है उसे और सरल और सहज बनाना, या इसमें जिस जितने भी जो देश शामिल थे उनमें जो आपसी जो भी समझौते की स्थिति को उत्पन्न करना। अब हम देख लेते हैं भारत आ, का क्या संबंध है गेट से। तो भारत जो है वो आ, इसके गेट समझौते का जो अंतिम प्रावधान था उस आ, समय उसकी व्यापक रूप से प्रतिक्रिया हुई और भारत जो है वो भी लगभग 1948 से ही गेट का सदस्य सदस्य जो है और वो इससे अलग होने की स्थिति में कभी भी नहीं रहा गेट के, क्योंकि अलग अगर भारत जो है वो गेट के जो जितने भी और सदस्य हैं उनसे वो अलग होता तो सभी देशों से जो व्यापार से संबंधित समझौते हैं वो उसे अलग-अलग देशों से जो पूरे 116 देश उसमें शामिल थे तो पूरे 116 जो देश हैं उनसे अलग-अलग व्यापार समझौता उसे करना पड़ता, जो एक बहुत मुश्किल काम था, जिसके कारण गेट जो है भारत जो है वो गेट का सदस्य हमेशा से बना रहा। अब हम अगले प्रादेशिक जो व्यापार समूह हैं उसकी बात करते हैं। ये आपका एशिया में स्थित है, एशिया के दक्षिण पूर्वी हिस्से में, जो जिसे हम एशियान या आसियान के नाम से पुकारते हैं, और A S E A N ASEAN इसका फुल फॉर्म होता है, पूरा नाम है association of South East Asian Nations, दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन। इसकी स्थापना की गई, जैसा आप देख पा रहे हैं, 8 अगस्त 1967 को 1967 में। इसका जो मुख्यालय है वो इंडोनेशिया के जकार्ता में है। इसमें जो सदस्य देश शामिल हैं वो कुल 10 देश जो हैं इसमें शामिल हैं, जो इसके सदस्य देश हैं। वो कौन-कौन से हैं आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। पूरा दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्र है, आपके सामने मानचित्र है और उसमें अगर आप थोड़ी नज़र दौड़ाते हैं तो आप देखेंगे भारत, भारत के बाद जो म्यांमार है, है ना, वहीं जापान के पास यहाँ फिलीपींस देख पा रहे हैं आप, नीचे सिंगापुर है, मलेशिया, ब्रुनई, फिर आप आ जाइए इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के बाद म्यांमार है, फिर वियतनाम, थाईलैंड और कंबोडिया। ये जो देश हैं वो इसके सदस्य देश के रूप में शामिल हैं। और वर्तमान में हम देखेंगे तो भारत भी इसका जो है सह सदस्य के रूप में शामिल हो चुका है।
इसका प्रमुख उद्देश्य जो है वो इन राष्ट्रों के बीच में व्यापार को बढ़ावा देना और साथ ही किस प्रकार का व्यापार जो है जो इन देशों के मध्य होता है वो मुख्य रूप से कृषि उत्पादों का प्रमुख रूप से व्यापार जो है इन देशों के मध्य किया जाता है। अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं जिसे हम बोलते हैं SAARC, S double A R C, SAARC. इसका फुल फॉर्म होता है South Asian Association for Regional Cooperation, दक्षिण एशिया क्षेत्रीय सहयोग संगठन। हम इसमें देखते हैं, आ, हमने अभी पूरे दक्षिण पूर्वी एशिया की बात की थी, अब हम इस दक्षिण एशिया के देशों में आ जाते हैं, क्योंकि एशिया के ये दो प्रादेशिक व्यापार समूह हैं, जिसमें हम सार्क की जब बात करते हैं तो देखते हैं कि दक्षिण एशिया के देशों के उत्थान के लिए, उसमें व्यापार को बढ़ावा देने के लिए और इन देशों के बीच आपसी सहयोग को बढ़ाने के लिए इस समूह का या इस संस्था का जो है वो गठन किया गया है। इसका मुख्य उद्देश्य जो है वो सदस्य राष्ट्रों के बीच, जितने भी सदस्य राष्ट्र इसमें शामिल हैं उनके बीच व्यापार को बढ़ावा देना था। इसमें इस सार्क के जो अलग-अलग देश हैं उसमें भारत की सबसे महत्वपूर्ण भूमिका है। अब हम बात करते हैं कि कौन-कौन से देश इसमें शामिल हैं जो इसके सदस्य हैं। तो भारत है, आप फिर से मानचित्र में देखिए, भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, फिर नेपाल है, भूटान है, फिर नीचे आ जाइए तो श्रीलंका और मालदीव। मानचित्र को आपको देखना इसलिए ज़रूरी है कि इससे आपको रटने की आवश्यकता नहीं होगी। आप देशों की स्थिति को आ, दे मानचित्र में देखकर बहुत अच्छी तरह से अपने दिमाग में रख पाएंगे, क्योंकि डायरेक्ट तो क्वेश्चन अगर नहीं भी पूछेगा तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि सार्क में जितने भी देश शामिल हैं उनमें किन्हीं चार देशों के नाम बताइए, डब्ल्यूटीओ के किन्हीं पांच सदस्य देशों के नाम बताइए, या आसियान के किन्हीं छह देशों के नाम बताइए। मतलब कुछ देशों के नाम आपसे पूछे जा सकते हैं। तो जब तक आप मानचित्र में इनकी स्थिति नहीं देखेंगे तो वो आपके दिमाग में नहीं बैठेगा, आपकी समझ में नहीं आएगा। तो ये हो गई सार्क की बात। अब हम अगला देखते हैं यूरोपीय संघ, ईयू या यूरोपियन यूनियन। ये जो है ये पहले से ही अस्तित्व में था, जिसका नाम था आपका यूरोपीय साझा बाजार।
यूरोपियन इकोनॉमिक कम्युनिटी EEC के नाम से ये पहले अपने अस्तित्व में था। और हम देखेंगे कि इस व्यापारिक संघ का जो निर्माण है वो सन उन्नीस में 1958 में किया गया। और जब इसकी शुरुआत हुई तब उसमें आपके फ्रांस, पश्चिमी जर्मनी, इटली, बेल्जियम, नीदरलैंड और लग्जमबर्ग, ये पूरे देश जो हैं यूरोप के, चूँकि ये यूरोपीय प्रादेशिक व्यापारिक समूह कह सकते हैं हम, या प्रादेशिक संघ है ये, तो पूरे यूरोप के ये जो देश हैं शामिल हैं, जिनके नाम लिए आप इनको मानचित्र में देख सकते हैं। इसके बाद ये तो प्रारंभिक स्थिति थी इस संघ की। उसके बाद इसमें यूनान, टर्की, डेनमार्क, ब्रिटेन, आयरलैंड, ये देश भी इसके सदस्य के रूप में इसमें शामिल हो गए। ये जो इसके साथ साथ जो अफ्रीका महाद्वीप के लगभग जो 18 देश हैं वो इस संस्था में शामिल कर लिए गए और इन्हें अपने संरक्षण में ले लिया गया इस समूह या इस संस्था के द्वारा। इस व्यापार संघ के जो सदस्य देश हैं वो अपनी वस्तुएँ जो है पूरी स्वतंत्रता के साथ, मतलब आ, मुक्त व्यापार की स्थिति है इनमें, है ना, वो आपस आपसी सहयोग और आपसी सामंजस्य के माध्यम से वस्तुओं का आयात और निर्यात करते हैं। विश्व का जो लगभग 41% व्यापार है वो इस संघ के द्वारा किया जाता है। उसके बाद हम देखते हैं जो EEC है वो सन उन्नीस सौ पंचानवे में इसे EU में परिवर्तित कर दिया गया। जो अभी हमने कहा था यूरोपीय यूनियन या यूरोपीय संघ में EEC जो है वो परिवर्तित हो गया। और लगभग 1999 में, 1999 में जो प्रारंभ में इसके जितने भी सदस्य देश थे वो यहाँ पर जो मुद्रा चलती है जिसे हम सभी जानते हैं यूरो, इसे सभी ने अपना लिया और इन सभी सदस्य देशों में यूरो का जो है वो प्रचलन है। अब इसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं उत्तरी उत्तर अमेरिका मुक्त व्यापार संघ, या हम इसे नाफ्ता के नाम से भी जानते हैं। इसका फुल फॉर्म है North American Free Trade Agreement, उत्तर उत्तर अमेरिका मुक्त व्यापार संघ। इस संघ का जो अस्तित्व है वो सन 1988, 1988 में संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के बीच, आप यहाँ पर देखिए उत्तरी अमेरिका के जो दे, जो दो देश हैं यूएसए और कनाडा, इनके बीच में व्यापारिक जो प्रतिबंध थे, जो टैक्स लगाए जाते थे और अलग-अलग जो व्यापारिक नियम लागू किए गए थे, इनको हटाने के लिए या समाप्त करने के उद्देश्य से इस संघ का जो है वो निर्माण किया गया। और सन उन्नीस सौ चौरानवे में 1994 में मैक्सिको भी इसका सदस्य देश जो है वो बन गया। इसके बाद हम देखेंगे कि अब वर्तमान में जो लैटिन अमेरिका के जो देश हैं वो भी इसमें शामिल कर लिए गए हैं। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं ओपेक। ओपेक या organisation of petroleum exporting countries, petroleum निर्यातक देशों का संगठन। ये जो संगठन है वो लगभग 1960 में बगदाद में इसकी स्थापना की गई, या बगदाद में जो एक बैठक हुई, मीटिंग की गई, कॉन्फ्रेंस हुआ, उसमें इस संगठन को बनाने का निर्णय लिया गया 1960 में। पहले जब इसका गठन हुआ तब इसमें पाँच सदस्य देश थे इसमें शामिल। आप यहाँ पर फिर से देख पा रहे हैं, ईरान है, इराक है, कुवैत है, उसके बाद सऊदी अरब और वेनेजुएला। ये पाँच सदस्य देश जो हैं, पाँच सदस्य राष्ट्र जो हैं वो इसके सदस्य देश के रूप में शामिल हुए। उसके बाद फिर हम देखेंगे आ, समय बीतते गया और समय के साथ-साथ फिर इसमें बाद में जो कतर है, अबू धाबी है, बहरीन है, मिस्र है, लीबिया है, अल्जीरिया और नाइजीरिया, इसके साथ-साथ इंडोनेशिया और इक्वेडोर भी जो है इसके सदस्य देश बन गए या इसमें इस ओपेक संघ में जो है वो शामिल हो गए। इसके बाद हम देखेंगे कि इस संगठन का जो प्रमुख उद्देश्य था वो अपने जितने भी इसमें देश शामिल थे वो सदस्य देशों को पेट्रोलियम निर्यात के संबंध में जो तकनीकी निर्देश देना या आर्थिक निर्देश देना जो था वो इसका प्रमुख उद्देश्य था इस संघ के निर्माण का। उसके बाद इस संगठन के ही कारण जो पेट्रोलियम के मूल्य जो हैं वो बहुत ऊंचे हो गए हैं, कीमत जो है वो इनकी बहुत बढ़ गई है इस ओपेक के स्थापना के बाद ही।